हेलो एवरीवन, तो हमारी इस PYQ की सीरीज़ में आज हम करने वाले हैं htet 2021 की Haryana GK के PGT, TGT और PRT तीनों के क्वेश्चंस। इससे पहले हम 2022 के Haryana GK के TGT, PGT, PRT के क्वेश्चंस देख चुके हैं। आज हम 2021 के करने वाले हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन है यहाँ से, हरिप्रभा मासिक पत्रिका का प्रकाशन किया जाता है। हमें बताना है कि जो हरिप्रभा मैगजीन है वो किसके द्वारा प्रकाशित की जाती है। फर्स्ट है सूचना एवं जनसंपर्क विभाग द्वारा, हरियाणा साहित्य अकेडमी द्वारा, हरियाणा संस्कृत अकेडमी द्वारा या हरियाणा हिंदी ग्रंथ अकेडमी द्वारा। तो इसका आंसर हो जाएगा पब्लिक रिलेशन से इसका कोई नहीं है, ये इसका आंसर हो जाएगा संस्कृत अकेडमी द्वारा, हरिप्रभा संस्कृत अकेडमी द्वारा प्रकाशित की जाती है। ठीक है, ध्यान रखना हरिप्रभा आता है ना, प्र, अब जो ये प्र होते हैं ये संस्कृत में ज़्यादा यूज होते हैं, जैसे घर को गृह बोला जाता है तो याद रखना हरिप्रभा। और अगर साहित्य हरियाणा साहित्य अकेडमी की पूछी जाए तो इसकी है हरिगंधा, साहित्य की हरिगंधा और संस्कृत की हरिप्रभा। और ठीक है, और एक है उर्दू अकेडमी होती है, उसकी है जमुना तट। तो ये मैगजीन्स आपको याद करनी है, क्वेश्चंस मिलते हैं यहाँ से। नेक्स्ट क्वेश्चन है 82, यहाँ से थर्ड ऑप्शन राइट हो जाएगा 81 का, Sanskrit academy Hariprabha. Who among the following is the recipient of Padma Bhushan in 2021? तो जो पद्म भूषण 2021 है वो मिला था त्रिलोचन सिंह को। हर ईयर ये पद्म भूषण और पद्म विभूषण दिए जाते हैं। 2023 में नौ को मिला है पद्म भूषण और छः को मिला है पद्म विभूषण। ठीक है, तो यहाँ से त्रिलोचन सिंह राइट आंसर है थर्ड ऑप्शन 82 का। 83, ग्रंथों को चिन्हित कीजिए जिसमें थानेसर का उल्लेख मिलता है। हमें बताना है कि किस किस में थानेसर का उल्लेख मिला है। तो फर्स्ट ऑप्शन है हर्षचरित, युवान चांग का यात्रा वृत्तांत, कादम्बरी या फिर कर्पूर मंजरी। तो हमें अच्छे से पता है कि हर्षवर्धन, जो हर्षचरित है उसमें हर्षवर्धन ने अपनी राजधानी बनाया था थानेसर को, तो ये तो राइट हो जाएगा। उसके बाद युवान चांग, ये भी हर्षवर्धन के ही कार्यकाल में आया था 630 एडी में, तो इसमें भी हो जाएगा। कादम्बरी में नहीं मिलता और कर्पूर मंजरी में भी नहीं मिलता, तो फर्स्ट और सेकंड इसका ऑप्शन राइट हो जाएगा। तो यहाँ से सेकंड ऑप्शन राइट हो जाएगा, first and second. Eighty third, eighty fourth question है, origin of which of the following rivers is not correctly matched. Note बताना है, ध्यान रखना। सरस्वती, डागशाही, इंदौरी, मेवात की पहाड़ियाँ, मारकंडा, शिवालिक की पहाड़ियाँ, टांगरी, मोरनी की पहाड़ियाँ। देखो जो इंदौरी है वो मेवात हिल से निकलती है, बिल्कुल सही है ये आंसर।
ये हरियाणा के साउथ में पड़ती है। मारकंडा ऊपर शिवालिक हिल से निकलती है, बिल्कुल सही है, नॉर्थ साइड से। टांगरी भी सहायक नदी है इसकी, मॉर्निंग हिल से निकलती है। तो बचा सरस्वती डागशाही। सरस्वती डागशाही से नहीं निकलती, जो सरस्वती नदी है वो आदि बद्री नामक स्थान से निकलती है। तो यहाँ से फर्स्ट ऑप्शन राइट हो जाएगा। नहीं पूछा था ना, ये रॉन्ग ऑप्शन है। सरस्वती जो है वो यमुना नगर से थोड़ा ऊपर आदि बद्री पड़ता है, तो वहां से निकलती है सरस्वती नदी। फर्स्ट ऑप्शन राइट हो जाएगा। Eighty fifth, who among the following didn't serve as the chief justice of the Punjab and Haryana? किसने चीफ जस्टिस के रूप में उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में कार्य नहीं किया, ये बताना है। तो यहाँ से ऑप्शन हो जाएगा मुकुंद मुदगल, इसने किया है, ये बिल्कुल सही है, तो ऑप्शन एलिमिनेट हो जाएगा। जस्टिस ए के सिकरी इसने भी किया है। Justice M S Jain, justice Sanjay Kishan Kaul इन्होंने भी नहीं किया, तो यहाँ से थर्ड ऑप्शन इन्होंने भी किया है, तो यहाँ से थर्ड ऑप्शन राइट हो जाएगा एम एस जैन, इन्होंने नहीं किया। थर्ड ऑप्शन राइट हो जाएगा एम एस जैन। एटी सिक्स है प्राणवायु देवता पेंशन स्कीम लक्षित है। जो प्राणवायु देवता स्कीम थी ये पेड़ पौधों के लिए आई थी, जो पुराने पेड़ होते हैं उनको संरक्षित करने के लिए। तो देख लेते हैं, हरियाणा राज्य में पुराने पेड़ों को संरक्षित करने के लिए गैर सरकारी चिकित्सकों चिकित्सकों की बात नहीं की गई थी, गैर सरकारी पैरामेडिकल, शहरी घरों में तुलसी एवं गिलोय ऐसा भी कुछ नहीं था। तो ये पुराने पेड़ जो थी उनको संरक्षित करने के लिए ये प्राणवायु देवता स्कीम चलाई गई थी, दो हज़ार इक्कीस में ही चलाई थी ये। नेक्स्ट है एटी सेवन, निम्नलिखित हरियाणा के राज्यपालों में से किसका निधन पद पर रहते हुआ था? तो ये थे बी एन चक्रवर्ती, जिनका पद पे रह के ही निधन हो गया था। मतलब ये गवर्नर थे उन्नीस सौ सतासठ से उन्नीस सौ छिहत्तर तक ये गवर्नर रहे थे हरियाणा के, और इनका निधन कुर्सी पे रहते ही हुआ था। सबसे लंबा कार्यकाल बी एन चक्रवर्ती का रहा था as a governor of Haryana. Eighty eighth, Delhi Mumbai औद्योगिक कॉरिडोर के अंतर्गत हरियाणा के प्रस्तावित निवेश औद्योगिक क्षेत्र में से कौन सा गलत है, गलत बताना है, ठीक है। तो Faridabad Palwal industry industrial area, Rewari Hisar investment, Kundli Sonipat. देखो फरीदाबाद पलवल के आसपास है। अगर आपने आपको हरियाणा का मैप अच्छे से आता है ना, तो आप कई क्वेश्चंस के आंसर मैप से निकाल सकते हो, नदियों के निकाल सकते हो, पहाड़ियों के निकाल सकते हो। आपको पता होना चाहिए नॉर्थ में क्या है, साउथ में क्या है, वेस्ट में क्या है, ईस्ट में क्या है, तो ये भी वहीं से निकल जाएगा अगर आपको मैप अच्छे से आता है तो। फरीदाबाद पलवल के आसपास है तो आप यहाँ से निकाल सकते हो कि ये बिल्कुल सही है। रेवाड़ी और हिसार नहीं मिलते तो यहाँ से यही ऑप्शन हो जाएगा क्योंकि हमें गलत बताना था। कुंडली और सोनीपत सही ऑप्शन है, मानेसर और बावल ये भी सही ऑप्शन है, तो सेकंड ऑप्शन यहाँ से राइट हो जाएगा। Eighty ninth, the Haryana public service commission HPSC की बात हो रही है, its annual report of the work done by the किसको सौंपता है? जो हरियाणा लोक सेवा आयोग है वो अपने कार्य के बारे में वार्षिक प्रतिवेदन किसको सौंपता है? तो वो किसको, अगर एचपीएससी की बात हो रही है तो वो गवर्नर को सौंपेगा, स्टेट के गवर्नर को। और अगर यूपीएससी की बात होती है यहाँ पे यूनियन पब्लिक कमीशन की, तो वो प्रेसिडेंट को सौंपता। तो यहाँ से गवर्नर राइट आंसर हो जाएगा, राज्यपाल।
90, the total number of medals won by the athletes of Haryana in the Tokyo Paralympic. तो टोक्यो पैरालंपिक में टोटल 6 मेडल जीते थे हरियाणा के एथलीट्स ने। सेकंड ऑप्शन यहाँ से राइट हो जाएगा। तो ये PGT के क्वेश्चंस थे, 10 क्वेश्चन 2021 के। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा चैनल को। अब हम करेंगे TGT के क्वेश्चंस। ये TGT 2021 का पेपर है, तो करते हैं क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन है, महिला खिलाड़ी को विवाह के अवसर पर मुख्यमंत्री विवाह शगुन योजना के तहत कितनी राशि दी जाती है? महिला खिलाड़ी को कितनी दी जाती है उसके विवाह पे? तो यहाँ से थर्ड ऑप्शन राइट हो जाएगा, इकतीस हजार रुपये दिए जाते हैं उसे। और जो दस हज़ार रुपये हैं वो मैरिज पे दिए जाते हैं और उसके बाद हज़ार रुपये उसे सर्टिफिकेट बनवाने के बाद दिए जाते हैं। तो थर्ड ऑप्शन यहाँ से राइट हो जाएगा फर्स्ट क्वेश्चन का। सेकंड है, द हीरो ऑफ अठारह सौ सत्तावन रिवोल्यूशन अब्दुल रहमान खान। अब्दुल रहमान खान ने कहाँ से नेतृत्व किया था अठारह सौ सत्तावन में, ये हमें बताना है। तो ये यहाँ से अब्दुल रहमान खान झज्जर से इन्होंने लड़ाई की थी अठारह सौ सत्तावन में, झज्जर से नेता थे ये। ये भी इंपॉर्टेंट एक टॉपिक है, इस पे मैंने एक शॉर्ट्स डाला हुआ है जिसमें सारे लिखे हुए हैं कि किसने कहाँ से किया था, तो आप देख सकते हैं। फर्रुखनगर से अहमद अली और गुलाम अहमद थे, ऐसे सब डाला हुआ है, तो आप चेक कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। 83 फरवरी 2021 में आयोजित 36वीं राष्ट्रीय जूनियर एथलेटिक्स चैंपियनशिप में हरियाणा राज्य ने कितने स्वर्ण पदक जीते? करंट से क्वेश्चन है, एक दो क्वेश्चन जरूर आते हैं करंट से, एक दो योजनाओं से आते हैं, एक जो खेल होते हैं उनसे जरूर आते हैं। तो ये टॉपिक पढ़ के जाइएगा। ये 2021 की बात है तो इसका ऑप्शन 21 राइट हो जाएगा, third option. Eighty fourth, who among the following was the longest service governor of Haryana? अभी हमने बात की थी कि लॉन्गेस्ट किसने किया था, बी एन चक्रवर्ती ने किया था, उन्नीस सौ सतासी से उन्नीस सौ छिहत्तर तक इन्होंने किया था और ये कार्य के पद पर ही थे तभी इनका देहांत हो गया था। तो 84 का फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा। एटी फिफ्थ, हरियाणा साहित्य अकेडमी के बारे में अधोलिखित कथनों को पढ़िए। अभी हमने पढ़ा था साहित्य अकेडमी के बारे में कि इसकी जो मैगजीन है उसका नाम था क्या, हरिगंधा। हरियाणा संस्कृत का नाम था हरिप्रभा और उर्दू का नाम था जमुना तट। तो यहाँ से मुख्यमंत्री अकेडमी के अध्यक्ष के रूप में कार्य करते हैं, बिल्कुल सही है। जो स्टेट के जो मुख्यमंत्री हैं वो ही इसके हेड हैं। हरिगंधा इसकी मासिक पत्रिका है, बिल्कुल सही है। तो दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ से सही हो जाएगी। तो फोर्थ ऑप्शन यहाँ से राइट हो जाएगा, both the statement are correct. ठीक है। 86, पंचवटी नामक तीर्थ स्थल हरियाणा में कहाँ स्थित है? <clears throat> अब पंचवटी है, यहाँ अगर ऑप्शन में पंचकुला होता तो लोग पंचकुला लगाने की ट्राई में रहते हैं, पर पंचकुला में नहीं है, इसमें तो ऑप्शन में नहीं है तो सही है, ये पलवल में है पंचवटी नामक स्थान, ध्यान रखना, पंचकुला में नहीं है पलवल में है। ठीक है, पंचवटी।
चिंकारा प्रजनन केंद्र किस जिले में स्थित है? बहुत बार ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है एचएसएससी द्वारा, तो ये भिवानी में कैरू में स्थित है चिंकारा प्रजनन केंद्र। 88 हरियाणा के मंत्री परिषद में न्यूनतम सदस्य कितने हो सकते हैं? तो इसमें 12 हो सकते हैं न्यूनतम सदस्य, ठीक है। Minimum number of member of in the council of Haryana, council of minister of Haryana, ठीक है। Eighty ninth, which of the following pair are true? True बताना है। स्टेट एनिमल ब्लैक बक है, बिल्कुल सही, ब्लैक बक है। Saraswati wild life sanctuary Kaithal में है, बिल्कुल सही है, कैथल में है। नाहर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी झज्जर में है, नहीं नहीं झज्जर में नहीं है, नाहर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी रेवाड़ी में है, तो यहाँ से ये रॉन्ग हो जाएगा। फर्स्ट और सेकंड सही हो जाएंगे, तो ऑप्शन, ऑप्शन थर्ड यहाँ से राइट हो जाएगा, फर्स्ट एंड सेकंड, ठीक है, थर्ड। 90 निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। बीरबल का रंग महल बताना है कहाँ है, आध्यात्मिक संग्रहालय, चोर गुंबद, सोहना का किला। देखो अगर आपको इनमें से एक दो के भी आंसर पता है ना तो भी आंसर निकाल सकते हैं। मुझे पता है कि सोहना का जो किला है वो गुरुग्राम में है, तो डी का है वो फर्स्ट ऑप्शन आएगा, सेकंड ऑप्शन आएगा डी का, तो जो सेकंड ऑप्शन है उसको छांट लीजिए। डी में सेकंड सिर्फ सेकंड में ही दिख रहा है, तो यहाँ से यही राइट हो जाएगा। अगर और ऑप्शन होते तो पहले जो ऑप्शन एलिमिनेट होते हैं उनको एलिमिनेट कर देते। तो यहाँ से बीरबल का जो रंग महल है वो हो जाएगा यमुना नगर में, आध्यात्मिक संग्रहालय है वो हो जाएगा पानीपत में, और चोर गुंबद है वो हो जाएगा नारनौल में, और सोहना का किला गुरुग्राम में, ठीक है। तो आपको समझ आया होगा, सेकंड ऑप्शन यहाँ से राइट हो जाएगा। ये टीजीटी के 10 क्वेश्चंस थे। अब हम करें, करेंगे PGT 2021 के क्वेश्चन। PGT के तो हम कर, कर चुके हैं, ये PRT का पेपर है 2021 का। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा का निम्नलिखित में से कौन सा शहर राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र का हिस्सा नहीं है? तो कौन सा नहीं है बता सकते हैं। सोनीपत है, फरीदाबाद है, गुरुग्राम है, हिसार नहीं है। तो फर्स्ट ऑप्शन राइट हो जाएगा, एनसीआर के अंडर ये नहीं आता। फोर्टीन, फोर्टीन जिले हैं वो एनसीआर के अंडर आते हैं। 82 हरियाणा की 14वीं विधानसभा में विपक्ष के नेता कौन थे? विपक्ष के नेता बताना है, तो जो 14वीं विधानसभा है उसके उसमें विपक्ष के नेता थे भूपेंद्र सिंह हुड्डा, ठीक है, याद रखना। 82 का सेकंड ऑप्शन राइट हो जाएगा। 83 नाथ संप्रदाय के साधु बाबा चतुरंगी नाथ चौरंगी नाथ जाने जाते हैं, इंपॉर्टेंट है ये, ये पूर्ण भक्त नाम के नाम से जाने जाते हैं। रिवर्स में क्वेश्चन भी हो सकता है कि पूर्ण भक्त के नाम से कौन जान, जाने जाते हैं, तो चौरंगी नाथ जो बाबा हैं वो जाने जाते हैं पूर्ण भक्त के नाम से। 83 का सेकंड राइट हो जाएगा। वह खिलाड़ी जिसने टोक्यो ओलंपिक 2020 में कुश्ती में रजत पदक जीता, तो यहाँ से आंसर हो जाएगा एटी फोर्थ का सेकंड, रवि कुमार दहिया। इन्होंने कुश्ती में, कुश्ती के खिलाड़ी हैं आप जानते हैं, तो टोक्यो ओलंपिक में इन्होंने रजत पदक जीता था। एटी फिफ्थ, निम्नलिखित में से किसने अधिकतम अवधि तक हरियाणा के मुख्यमंत्री के रूप में काम किया? पहले हमने पढ़ा था कि राज्यपाल गवर्नर के रूप में बी एन चक्रवर्ती ने काम किया था और यहाँ से मुख्यमंत्री पूछा है तो यहाँ से भजन लाल ने काम किया था सबसे ज्यादा मुख्यमंत्री के रूप में। एटी सिक्स्थ, निम्नलिखित कथनों को ध्यानपूर्वक पढ़िए। भिवानी क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला है, हिसार जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा जिला है। वेरी इजी क्वेश्चन है, आपको आता ही होगा। भिवानी सबसे बड़ा जिला नहीं है क्योंकि भिवानी में से चरखी दादरी निकाल दिया गया है, तो अब सिरसा सबसे बड़ा जिला हो गया है एरिया के हिसाब से, और हिसार बिल्कुल भी नहीं है। लार्जेस्ट डिस्ट्रिक्ट पॉपुलेशन फरीदाबाद है, तो यहाँ से दोनों ही ऑप्शन रॉन्ग है, तो थर्ड ऑप्शन राइट हो जाएगा। ठीक है, पॉपुलेशन सबसे ज़्यादा फरीदाबाद में है और सबसे ज़्यादा बड़ा एरिया जिला सिरसा है एरिया वाइज। तो एटी सेवन्थ है, the district which has the largest forest area, सबसे ज़्यादा जो वन है वो कहाँ पाए जाते हैं ये पूछा है, तो ये सबसे ज़्यादा जो वन है वो यमुना नगर में पाए जाते हैं। इन ऑप्शंस में रोहतक में भी नहीं है, हिसार में भी नहीं है, चरखी दादरी में नहीं है। ठीक है, वैसे पंचकुला में माना जाता है, तो यहाँ से ऑप्शन राइट हो जाएगा यमुना नगर। एटी एट, हरियाणा में राष्ट्रीय पशु अनुवंशिकी संस्थान कहाँ है? National Institute of Animal Genetics is located in, तो ये करनाल में है, आपने पढ़ा होगा। राष्ट्रीय पशु अनुसंधान जो केंद्र है वो करनाल में है। ठीक है, जो दूध उत्पादक जो डेयरी है सबसे बड़ी वो भी करनाल में ही है। Eighty ninth, match the following, match करना है हमें हिसार, पंचकुला, गुरुग्राम, सोनीपत, अंबाला, महेंद्रगढ़ और रोहतक, सिरसा। अब आपने फिर वही है कि अगर आपने मैप अच्छे से पढ़ा है, मैप को अच्छे से पढ़ा है तो आप आराम, आराम से कर सकते हैं कि जो हिसार है वो सिरसा, हिसार मंडल में सिरसा इंक्लूडेड है, तो यहाँ से ए का फोर्थ हो जाएगा। तो फोर्थ फोर्थ ऑप्शन वाले रखेंगे, यहाँ से काट देंगे, ये भी कट जाएगा। फर्स्ट ऑप्शन में फोर्थ है और थर्ड ऑप्शन में फोर्थ है। अब देखेंगे गुरुग्राम, अंबाला या फिर रोहतक, इनमें से अगर आपको कोई आता है तो आप वो छांट लीजिए। गुरुग्राम का हो जाएगा महेंद्रगढ़, गुरुग्राम महेंद्रगढ़ हो जाएगा, तो बी का सेकंड ऑप्शन राइट बन रहा है, बी का थर्ड ऑप्शन राइट बन, बन रहा है, तो ये किसमें बन रहा है, बी का थर्ड ऑप्शन बन रहा है थर्ड ऑप्शन में, तो यहाँ से यही राइट हो जाएगा। ठीक है, और जो अंबाला है वो आता है पंचकुला में, हमें पता है कि ये नॉर्थ वाले ज़िले हैं ऊपर, और रोहतक और सोनीपत। ठीक है, तो यहाँ से थर्ड ऑप्शन राइट हो जाएगा। मैप से इन क्वेश्चंस को अच्छा आसानी से सॉल्व किया जा सकता है अगर आपको बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है फिर भी। वैसे तो आपको पता ही था, मंडल तो पढ़ के जाने ही पड़ते ही हैं अगर हरियाणा जी की अगर आप पढ़ रहे हो तो। Which in of the following is pair is not correct बताना है।
ध्यान रखना, नोट करेक्ट बताएं। बड़कल झील है वो फरीदाबाद में है, बिल्कुल सही है, ये बड़कल झील फरीदाबाद में है। भिंडावास, भिंडावास झज्जर में है, भिंडावास खप्परवास वास वाले जो होते हैं वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी है, ये झज्जर में है। चंदेली लेक गुरुग्राम में नहीं, बुलबुल लेक जींद में, हाँ बुलबुल लेक बिल्कुल सही है, जींद में ही है, तो यहाँ से ये राइट हो जाएगा, चंदेली लेक गुरुग्राम में नहीं है, ठीक है। गुरुग्राम में तो सोहना झील, दमदमा झील ये सब है, तो यहाँ से थर्ड ऑप्शन राइट हो जाएगा क्योंकि हमें नहीं बताना था, ठीक है। तो ये PGT, TGT, PRT, Haryana GK के PYQ थे htet 2021 के। I hope आपको हेल्प मिलेगी, मिली होगी इनसे, क्योंकि अब आपके पास बहुत कम टाइम बचा है तैयारी करने के लिए और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस ही हैं जो बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं। अगर आपको कोई पॉइंट यहाँ से नया लगता है या समझ नहीं आता तो उसको उसी टाइम आप सर्च करके या किसी अच्छी बुक से पढ़ सकते हैं, इससे आपका बहुत ज़्यादा अच्छी तैयारी हो जाएगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई वीडियो के साथ।